स्वागत करता हूं दोस्तों मैं चेश गुपता आप सबका आपके अपने चैनल मार्केटिंग फंडास पर दोस्तों आज हम आपको कैसे आप फेस्बुक डिसेबर्ड अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं उसका प्रॉपर प्रोसेस बताने जा रहे हैं जैन्वन प्रोसेस हम इधा आपको बताएंगे ये स्टेप्स फॉलो करो और उसके जरीए आप अपने अकाउंट को रिकवर कर सकते हो दोस्तों इसके साथ साथ हमने एक वीडियो बनाया था इससे पहले कि ऐसे कौन से रीजन्स हैं जो सबसे जादा जिसकी वरासे लोगों का एकाउंट डिसेब है डिसेबल होने का वो क्या है तो कई जो most common reasons है 15 वो मेरी उस वीडियो में है तो प्लीज अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो देख लिजे ताकि आप identify कर पाएं कि आपका कौन सा रीजन है जिस वरासे अकाउंट डिसेबल हुआ है क्योंकि उसमें कुछ ऐसे reasons हैं कि और ज्यादा chances है digital marketing services coaching consultancy लेने के लिए website marketingfundas.com पे आप जा सकते हो या call कर सकते हो अगर आपको digital marketing English language में learn करना है tutorial से ही तो आप हमारे YouTube channel marketing fundas global पे जाके सीख सकते हो तो दोस्तों बात करते हैं account कैसे recover कर सकते हैं सबसे simple तरीका है आप पहले तो कोई भी account आपके desktop या laptop में open नहीं होना चाहिए मालो आपका जो account disabled हुआ है वो तो बंद है बट आपने कोई और facebook account अपना on कर रखा है तो पहले तो उसको log out करो आप सीधा simple अपने browser में type करो facebook disabled account तो जो पहला link आता है facebook का help का उस link पे क्लिक कर और उस पे क्लिक करने के बाद why facebook disabled my account how I can recover my disabled account का एक section है उसमें link दिया हुआ है उस link पे क्लिक करो और एक form open होगा और उस form का link direct भी आप उस page पे जा सकते हो वो link भी मैं description में दे रहा हूं ताकि आप इस process की बज़ाए उस link पे भी सीधा क्लिक कर सकते हो description पे जाके और सीधा आपके सामने वो form खुल जाएगा जहां से आप अपना account recover करोगे तो दोस्तों उस form में सबसे पहले आपको अपनी mail id या mobile number डालना है जिससे आपने वो account बनाया था दूसरा step आपको अपना complete नाम डालना है जो account name आपने अपने facebook में डाला था और third कि आपको अपना एक ID proof जै इनों की facebook की जो team है verification की review team और review करती है कि यह जो identity जो person की identity आ रही है क्या उससे match करता है account image और उसका जो नाम बगारा है वो सारा पहले verify करते हैं because security facebook की team के लिए पहली priority है ठीक है तो इसलिए यह तीनों चीज़ें आपको सही देनी है कुछ भी गलत नहीं देना और submit कर देना है facebook की team इसको review करती है review करने के बाद वो अगर उनको कोई जादा मतलब आपने कोई major गलती नहीं करी आपने कोई ऐसी policy नहीं break करी जो बिल्कुल prohibited है illegal है जिस पे वो नहीं open करेगा जो कि आप मेरी उस video से देख सकते हैं जो मैं आपको बोली है 15 mistakes जो जिस वरा से facebook disabled account करता है देख ले ना मैं फिर बोल रहा हूं तो facebook दो तिन दिन maximum लेता है और आपके पास उसका जो भी आपी registered mail id होती है उसके उपर आपका जवाब आजाता है ठीक है उसमें वो बताते हैं कि ये recover हो सकता है नहीं हो सकता है या कोई link देते हैं वो तो उस पे आप click कर सकते हो तो दो से इसको follow करके और आपकी identity सब सही है और आपने कोई ऐसी wrong activity नहीं करी तो आपका account recover होगा बहुत लोगों का हुआ है क्योंकि हमारी generally लोगों के phone आते हैं हमें पता है किन वजह से उनके account बंद हो जाते हैं और फिर वो open भी हो जाते हैं इस step को follow कीजिए थोड़ा wait कीजिए क कई बरी जादा time भी लग जाता है depend के team कितनी busy है या कितने accounts review होने के उपर हैं तो आप अगर सही हो तो जरूर account open होगा और आप थोड़ा सा patience रखें पैनिक ना हो घबराए ना कई लोग बहुत घबरा जाते हैं steps follow करो थोड़े दिन wait करो आपके बस reply आएगा और जो reply आपका account recover होगा तो दोस्तों thank you for watching this video और अगर आप digital marketing के साथ साथ complete coaching भी लेना चाहते हो हमारी agency से तो आप हमारी website marketingfundas.com पे जा सकते हो और हमें direct call भी कर सकते हो thank you for watching marketing fundas कर दो दोिय अप्सक्या लेगाटçarождता के सिर्णाच ऑने उएगाट होगा हमेंधिओ कर दोर दिसक्ती हो जोग अप हमेंद्जाब होगा में टोरे चे कि ए good